ठीक हुआ कि अशोक का कहानी पुराना था, वरना लोग अशोक को भी वैसे ही बदनाम कर देते जैसे महात्मा गांधी को बदनाम किया था। जो मुखिया से नहीं बात कर सकता है वो उस इंसान पे उंगली उठाता है जो गुलाम भारत में जाके, इंग्लैंड में जाके द्वितीय गोल में सम्मेलन में। बंगा, उड़ीसा का पुराना नाम उत्कल था। उड़ीसा का पुराना नाम क्या था? उत्कल। उससे भी पुराना नाम कलिंग था। आपको बताया अशोक के समय तो इसका नाम कलिंग ही था। मारा था अशोक, रद्द करके रख दिया था कलिंग को, कलिंग को लाल कर दिया था, इतनी बड़ी युद्ध लड़ी थी। इसी के बाद अशोक अशोक महान बन गया, उसने अहिंसा का रास्ता अपना लिया। ठीक हुआ कि अशोक का कहानी पुराना था, वरना लोग अशोक को भी वैसे ही बदनाम कर देते जैसे महात्मा गांधी को बदनाम किया था कि अरे क्या किए थे महात्मा गांधी, लाठी उठी तो लेके घूम रहे थे। सेम काम जो महात्मा गांधी ने किया वही काम अशोक ने किया था। अशोक की कहानी कलिंग की लड़ाई के बाद ही प्रारंभ होती है, उससे पहले तो अशोक को अपने बाप दादा से जागीर में मिली थी चीजें। कौन सा अशोक ने साम्राज्य स्थापित किया था? अशोक का बाप था बिंदुसार, उसका बाप चंद्रगुप्त मौर्य। अशोक के दादा न थे चंद्रगुप्त मौर्य, तो विरासत में तो मिली थी। अशोक की जो भी चीजें हम महानता में पढ़ते हैं वो उसके अहिंसा अपनाने के बाद ही पढ़ते हैं, बाकी साम्राज्य तो उनके बाप दादाओं से मिला था उसको। समझ में आया कि नहीं आया? तो ठीक हुआ कि उस समय बहुत प्राचीन था, और न, नहीं तो सेम जैसे गांधी जी को लोगों ने बर, ऐसा बरगला दिया, वो लोग गांधी जी के ऊपर ज्यादा सवाल उठाते हैं जो अपने गांव के मुखिया से नहीं कह सकते हैं कि तुम राशन कार्ड काहे फर्जी बना रहा है, काहे तुम इसमें डंडी मार रहा है राशन देने में। समझ में आ गई नहीं? जो मुखिया से नहीं बात कर सकता है वो उस इंसान पे उंगली उठाता है जो गुलाम भारत में जाके, इंग्लैंड में जाके द्वितीय गोल में सम्मेलन में और प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनल्ड के सामने मीटिंग छोड़ के आया है। आपको विधायक बैठा लेगा ना, अरे विधायक छोड़ो थाना में बैठा लेगा, दूगो सिपाही बैठो तो ना भागल जाएगा आपसे। दूगो सिपाही बैठा लिया ना थाना में, नहीं भाग पाएंगे आप यहाँ पे। महात्मा गांधी द्वितीय गोल में सम्मेलन में रैमजे मैकडोनल्ड प्रधानमंत्री के साथ इंग्लैंड में जाके कह दिए थे कि नियम गलत है, छोड़ के चले आए थे। लोग गरिया देते हैं गांधी जी को। असल में गांधी जी के मानने वाले भी गांधी जी की तरह अहिंसावादी हैं, इसलिए लड़बो नहीं करते हैं। समझ में आ गया नहीं आ गया? वो भी कहता है अरे छोड़ो यार इसको, इसको क्या समझ में आया। बाकी जिन लोगों को हिस्ट्री पढ़ा है उनको तो समझ में आ गया होगा गांधी जी के बारे में।